Guys welcome back to our channel Dk pharma tutorials. Guys तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं फार्मेसी प्रैक्टिस का यूनिट फिफ्थ, जिसमें हम देखेंगे Investigational ड्रग्स के बारे में। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो गाइस आइए स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक को। तो गाइस सबसे पहले हम देखते हैं कि Investigational drug आखिर क्या होते हैं। तो गाइस Investigational drug एक ऐसा drug सब्सटेंस होता है जिसको एफडीए अप्रूवल नहीं दे रहा है उसके डिस्ट्रीब्यूशंस के लिए और इसके यूज़ के लिए। तो जो हमारा Investigational जो drug होता है उनको हम बेसिकली हॉस्पिटल्स में उसकी टेस्टिंग करते हैं, उसकी सेफ्टी, इफिकेसी, उसके साइड इफ़ेक्ट और उसके पोटेंशियल बेनिफिट। तो इन सारी चीज़ों को हम वहाँ पे टेस्ट करने के लिए इसको हॉस्पिटल में टेस्ट करते हैं। तो इन्हीं drug को हम बोलते हैं Investigational ड्रग्स। तो आइए देखते हैं हम इसका definition. Research and investigational use drug are those compound which have do not uh, been released by the Federal Food and Drug Administration for general distribution and use. तो जैसे कि हमने आपको बताया कि एक ऐसा drug होता है जिसको एफडीए जो है वो रिलीज़ नहीं किया रहता है इसके जनरल यूज़ एंड डिस्ट्रीब्यूशंस के लिए। तो अब हम देखते हैं कि इसके क्या डिस्क्रिप्शंस हैं, हमारे जो Investigational drug हैं उनमें क्या-क्या जो है प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए तभी हम उसको मार्केट में उसको लॉन्च कर सकते हैं। ठीक है, तो ये जो है पहला, ये सेफ़ होना चाहिए, इफ़ेक्टिव होना चाहिए, इसके बहुत सारे बेनिफिट होने चाहिए, पोटेंशियल बेनिफिट होने चाहिए जब हम इसको यूज़ करें तो इसके साइड इफ़ेक्ट जो है वो कम होने चाहिए एंड ट्रीटमेंट ऑप्शन भी अच्छी होनी चाहिए। ठीक है, तो ये सारे जो क्वालिटीज़ हैं वो हमारे किसी भी Investigational ड्रग्स में होने चाहिए, तभी वो जो है एफडीए के द्वारा अप्रूव किए जाते हैं उसके डिस्ट्रीब्यूशंस के लिए और उसके यूज़ के लिए। अब हम देखते हैं Principle of investigation drug. तो जो हमारा हॉस्पिटल रहता है वो किसी भी Investigational drug के टेस्टिंग के, क्लिनिकल टेस्टिंग के लिए ये जो है एक प्राइमरी सेंटर माना जाता है। तो हॉस्पिटल में ही बहुत सारे पेशेंट्स रहते हैं, यहाँ डिफरेंट डिफरेंट डिसीज़ वाले पेशेंट रहते हैं। तो हम किसी भी Investigational drug को आसानी से उन पर टेस्ट करके उसकी सेफ्टी, इफिकेसी और उसके बेनिफिट वगैरह, उसके साइड इफ़ेक्ट, तो इन सारी चीज़ों को वहाँ पे चेक कर सकते हैं। और अगर हम उसको, हम, हमको अगर हमारा जो भी drug है उनका जो रिज़ल्ट है वहाँ पे अगर सही मिल रहा है तो हम उस drug को आगे फिर एफडीए का अप्रूवल जो है वो ले सकते हैं। Must ensure that policy and procedure for the safe use of this drug are establish and follow. तो जो भी हमारे पॉलिसीज़ है, जो भी प्रोसीजर्स है, ठीक है, तो इस drug के जो भी यूज़ करने के लिए जो भी पॉलिसीज़ है, जो प्रोसीजर है, उन सबको क्या करना है आपको इस्टेब्लिश करने के लिए एक जो है एक प्लान बनाना है, ठीक है, कि आपको इसको कैसे करना है, ठीक है। तो ये सब चीज़ जो है वो उसकी सेफ्टी को इंश्योर करता है।
Procedure for the control of investigational drug should be based upon the followings. तो यहाँ पे बहुत सारे कंडीशंस दिए गए हैं जिसके बेसिस पे हम किसी भी Investigational ड्रग्स के ऊपर Control कर सकते हैं। तो Investigational ड्रग्स के ऊपर Control ज़रूरी है क्योंकि हम किसी भी drug को वहाँ पे जो भी न्यू drug है जो कि अप्रूव नहीं है, ठीक है, ना ही उनकी हमको सेफ्टी पता है, ना ही इफेक्टिवनेस पता है, ना उनके बेनिफिट पता है, ना ही उनके साइड इफेक्ट पता है, कुछ भी यहाँ पे हमको पता नहीं है। तो उन सारी ड्रग्स की हमको वो सारी चीज़ें जो है चेक करनी है। तो इसलिए उसको क्या करना पड़ेगा, हमको मेंटेन करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो उसके ऊपर Control होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो हम देखते हैं अब control of investigational use of drug. तो हम कैसे Control करते हैं, कोई भी अगर हमारा जो Investigational drug है तो उसको कैसे Control करना है उसको यहाँ पे बताया जा रहा है। तो सबसे पहले देखते हैं इसमें हम all the investigational drug should be registered with the pharmacy and therapeutic committee. तो जो भी हमारी फार्मेसी एंड थेरेप्यूटिक कमेटी है उसके अंतर्गत हम इस, इस Investigational drug को क्या करते हैं, उसको रजिस्टर करते हैं। This may be accompanied by the letter from the principal investigators. तो जो भी हमारा principal investigator रहेगा वो हमको इसको करने के लिए क्या देता है, एक लेटर देता है, ठीक है। तो वहाँ से अगर एक लेटर आएगा तो तभी हम किसी भी drug के ऊपर, drug को हम हॉस्पिटल में वहाँ पे उसकी टेस्टिंग कर सकते हैं, clinical testing. Which provide the following information. तो इसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन रहती है, जैसे कि यहाँ पे न्यू drug नंबर, उसका drug, उसका कितने क्वांटिटी में वो drug है, उसके जेनरिक नेम क्या है, मैन्युफैक्चर कौन है, कहाँ पे वो मैन्युफैक्चर हुआ है, उसके केमिकल नेम क्या है, proprietary name, general chemistry, pharmacology क्या है उसकी, टॉक्सिकोलॉजी, डोज रेंज क्या है, वो हम किस मेथड से उसको एडमिनिस्टर कर रहे हैं, उसका एंटीडोट क्या है, ठीक है, एंड थेरेप्यूटिक यूज़। तो ये सारी जो इंफॉर्मेशन है वो प्रोवाइड की जाती है। In order to control the use of investigational drug, many pharmacist have developed various forms. तो जो भी Investigational ड्रग्स हैं तो उनके ऊपर Control करने के लिए तो फार्मासिस्ट ने बहुत सारे फॉर्म्स जो है वो डेवलप किए हैं, ताकि जो भी हमारे जो हमने आपको अभी बताया तो वो जो भी इंफॉर्मेशन है उसको आसानी से हम वहाँ से कलेक्ट कर सके। तो इसके लिए हम बहुत सारे डॉक्टर्स हो गया, नर्स हो गया और फार्मासिस्ट, तो इनके द्वारा जो ये काम जो है किए जाते हैं। तो इसको हम देखते हैं अब this form are usually titled. तो ये जो फॉर्म्स होते हैं वो यूजली इन्हीं को दिया जाता है, जैसे physician data sheet on investigational drug and nurse data sheet on investigational drug and pharmacist data sheet on investigational drug. तो हमारे जो यहाँ पे फिजिशियन हो गया, नर्स हो गया एंड फार्मासिस्ट, तो इनकी यहाँ पे महत्वपूर्ण भूमिका होती है कि वो किसी भी Investigational drug के ऊपर Control किए करे। तो उनको ये जो है एक फॉर्म दिया जाता है। तो उस फॉर्म में वो लोग जो फिजिशियन रहेगा, डॉक्टर और नर्स रहेगा और जो फार्मासिस्ट रहेगा, वो सारी इंफॉर्मेशंस को उस पर क्या करता है, वो इंक्लूड करता है। तो हम सबसे पहले देखते हैं फिजिशियन डाटा शीट। तो फिजिशियन डाटा शीट क्या है देखते हैं। The physician data sheet must contain the following information. तो फिजिशियन डाटा शीट में बहुत सारे इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं, जैसे कि नेम ऑफ Investigational drug, तो वो जो drug कौन सा है, क्या नेम है उसका, किस क्वांटिटी हम उसको ले रहे हैं, उसका कौन सा डोजेस फॉर्म है, amount received and dose receive, कौन से अमाउंट, कितने अमाउंट में हम उसको ले रहे हैं, कौन से डोज से उसको ले रहे हैं, ये सारी चीज़ें। Pharmacological and therapeutic properties and signature of investigator. तो जो भी हम Investigational drug ले रहे हैं तो उसकी फार्माकोलॉजिकल प्रॉपर्टी क्या है, किस थेराप्यूटिक पर्पज़ से हम उसको यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि आप हाइपरटेंशन के लिए ले रहे हैं या डायबिटिक के लिए ले रहे हैं, तो कौन सा ऐसा थेराप्यूटिक कंडीशंस है, ठीक है, या फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट है, तो उसके जरिए से हम उसको ले रहे हैं तो हमको वो इफेक्ट मिलेगा। एंड सिग्नेचर ऑफ इन्वेस्टिगेटर, तो जो भी इन्वेस्टिगेटर रहेगा उसका सिग्नेचर, तो ये जो है हमारे फिजिशियन डाटा शीट में वो मेंटेन की जाती है। देन सेकंड आता है नर्स डाटा शीट। तो नर्स डाटा शीट में जो है यहाँ पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है जो कि लगभग सिमिलर रहेगा फिजिशियन डाटा शीट के। इसमें सबसे पहले है नेम ऑफ Investigational ड्रग्स, तो जो भी Investigational ड्रग्स है उसका नाम, मैन्युफैक्चर एंड अदर सोर्स, कहाँ से वो मैन्युफैक्चर हुआ है, कहाँ से वो drug जो है वो आया है, strength and form of investigational drug, कितनी संख्या में उसको ले रहे हैं, उसको कौन सा डोजेस फॉर्म है वो, फार्माकोलॉजिकल एंड थेराप्यूटिक प्रॉपर्टीज़ क्या है उसकी, हम जैसे कि आपको बताया, and arrangement which have been made for its administration, ठीक है, तो इसके एडमिनिस्ट्रेशन के लिए क्या क्या अरेंजमेंट जो है वहाँ पे बनाई गई है, वो सारी चीज़ें। And signature of nursing incharge, जो भी नर्सिंग इंचार्ज रहेगा उसका signature. And then third point आता है इसमें फार्मासिस्ट डाटा शीट, तो फार्मासिस्ट भी जो है यहाँ पे इसको Control करता है, तो इसमें भी जो सेम रहेगा, ये भी Investigational drug का नाम हो गया, उसका मैन्युफैक्चर कौन है, कहाँ हुआ है, चीफ इन्वेस्टिगेटर कौन है उसके, कौन से डोज में हम उस drug को ले रहे हैं, फिजिशियन तो कौन, मतलब फिजिशियन जो है वहाँ पे मतलब किसके अंडर वो काम हो रहा है वहाँ पे, पेशेंट कौन पेशेंट है, क्या नाम है उसका, क्या एज है, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन, किस अमाउंट में drug को ले रहे हैं हम, कौन से वार्ड में ले रहे हैं, सिग्नेचर ऑफ चीफ फार्मासिस्ट। तो ये जो है फार्मासिस्ट डाटा शीट में जो है ये सारी चीज़ें जो है मेंटेन की जाती है। तो इसी इसी तरह से हम किसी भी Investigational ड्रग्स के ऊपर Control कर सकते हैं। देन गाइस अब हम देखते हैं Classification of investigational drug. तो गाइस Investigational drug को बेसिकली फोर क्लासेस में डिवाइड किया गया है। तो सबसे फर्स्ट इसमें क्लास आता है class A, class B, class C and class D. तो गाइस क्लास ए में ऐसा drug आता है जो कि प्रारंभिक जो है एक्सपेरिमेंटल स्टेज में रहता है। एंड क्लास बी में जो आता है वो ऐसा drug जो कि प्राइमरी जो रिसर्च स्टेज रहता है उसको जो पास कर लेता है। एंड क्लास सी में ऐसे drug आते हैं जिनको एफडीए के द्वारा अप्रूवल मिल जा रहती है। एंड क्लास डी में ऐसे drug आते हैं जिसको हॉस्पिटल में यूज़ किया जाता है। तो इसको हम देखते हैं सबसे पहले drug that That is been that are in preliminary experimental stage. तो क्लास वन में यही drug रहेंगे प्रारंभिक एक्सपेरिमेंटल स्टेज में रहने वाले drug. एंड क्लास बी में drug which have been passed through the preliminary research stage. तो जो हमारा प्रीलिमिनरी स्टेज जो रहेगा उसको पास कर लिए रहेंगे, ऐसे drug रहेंगे इसके अंतर्गत। एंड क्लास सी में drug अप्रूव और pass by the F D A for commercial distribution. तो ऐसे drug जो कि एफ डी ए के द्वारा अप्रूव या पास हुए जा रहे हैं उसके कमर्शियल डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। एंड क्लास डी में ऐसे drug आएंगे जिसको किसी भी हॉस्पिटल, हॉस्पिटल के द्वारा एक्सेप्ट किया जाता है किसी भी डिसीज़ के ट्रीटमेंट के लिए। तो ये जो है इसके क्लास है इन्वेस्टिगेशनल ड्रग्स के। तो अब हम देखते हैं role of hospital pharmacist in investigational drugs. तो hospital pharmacist का क्या रोल है किसी भी इन्वेस्टिगेशनल ड्रग्स के ऊपर, तो इसको बताया जा रहा है यहाँ पे। तो सबसे पहला जो भी इन्वेस्टिगेशनल drug है तो उसकी स्टडी, स्टडी डिजाइंस को उसको एसेस करना, उसका मूल्यांकन करना, ठीक है, वो कैसे डेवलप किया है, उसको इसका स्टडी डिज़ाइन क्या है, तो उन सब चीज़ों को क्या करता है वो मूल्यांकन करता है। And second, act as an impartial collaborator, ठीक है, तो ये जो है निष्पक्ष सहयोगी की जैसे यहाँ पे काम करता है। And collect, storing and distributing the essential information concerning the drug being studied. तो जो भी drug जिसके ऊपर वहाँ पे स्टडी किया जा रहा है, ठीक है, जो भी इन्वेस्टिगेशनल drug तो वहाँ पे उसका स्टडी किया जा रहा है, तो उसके रिगार्डिंग जो भी इंफॉर्मेशन है उसको कलेक्ट करना, स्टोर करना एंड डिस्ट्रीब्यूट करना, तो ये इनका काम है। Packing and labelling investigational drug in multiple और यूनिट डोजेस कंटेनर। तो जो भी इन्वेस्टिगेशनल drug रहेंगे उसको multiple and unit doses container पे उसको पैक करना और उसको लेबल करना भी इनका जो है काम है। And preparing the dosage form, dosage form को भी प्रिपेयर करना। And six, dispensing of investigational drug to the both in patient and out patient. तो जो आउट पेशेंट रहेगा और इन पेशेंट, तो उन दोनों को ही क्या करता है, डिस्पेंस करता है किसी भी इन्वेस्टिगेशनल ड्रग्स को। देन अब आता है हमारा last point, role of advisory committee in investigational drug. तो हमारी जो advisory committee है उनकी क्या भूमिका है यहाँ पे, उसको देखेंगे हम। The generic drug advisory committee is to advise on the safety and effectiveness of human generic drug product for use in the treatment a broad spectrum of human disease. तो गाइस जो भी हमारा जो जेनरिक drug रहते हैं, ठीक है, तो उनका ह्यूमंस बीइंग पे क्या उसका सेफ्टी है, क्या इफेक्टिवनेस है, तो उनके बारे में क्या ये जो है हमको एडवाइस करता है, ठीक है। और ये बत-, बोलता है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप जेनरिक drug का यूज़ कीजिए, ठीक है, क्योंकि ये जो है ह्यूमंस के लिए सेफ है और इफेक्टिवनेस है। The drug abuse advice committee with the broad, broad charge advise the F D A commissioner on the scientific and medical evaluation of all information. तो जो भी हमारे जो इन्वेस्टिगेशनल drug रहेंगे, ठीक है, तो उनसे रिलेटेड जो हमारा ये क्या करेगा, जो एफडीए जो कमिश्नर रहेंगे उनको ये एडवाइस करते हैं कि जो भी हमारा Investigational drug है उनकी साइंटिफिक और मेडिकल जो है इवेलुएशन की जाए करके। The FDA regulate more than one one lakh fifty thousand marketed drug and medical devices. तो जो एफडीए जो है वो one lakh fifty thousand marketed drug को क्या करता है, रेगुलेट करती है और इससे ज़्यादा भी drug को ये रेगुलेट करती है। At any time nearly three thousand investigational new drug are being developed. तो जो है मतलब यहाँ पे बहुत सारे drug जो है वो मार्केट में आते रहते हैं, ठीक है। तो वो उन सारे जो Investigational drug रहते हैं तो उनकी जो है यहाँ पे मतलब उसकी जो टेस्टिंग रहती है उसको ये रेगुलेट करते हैं। तो ये था role of advisory committee in investigational drug. तो गाइस I hope so ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ गया होगा गाइस। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ एंड इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। Thank you.